एसएससी की वर्ड मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए जो भी चाहिए होता है तो वो होता है मात्र एक चीज़ आपके लिए प्रीवियस पेपर। अगर आप प्रीवियस पेपर पर वर्क कीजिएगा तो आपको एग्जामिनेशन के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं SSC steno 2022 के वर्ड पावर। दो महीने में अगर आपको अधिक से अधिक वर्ड पावर करनी है तो इस वीडियो को पूरा देखें। इडियम फ्रेजेज है तो मैं इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डिस्कस करूंगा आपके साथ अपने तरीके से, और कुछ ऐसे टैक्टिक हम लोग लगाएंगे, कुछ मेथड लगाएंगे जिससे ये वर्ड्स आपको याद रहें। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला आपको दिख रहा होगा to be in the driving seat. Exam में डिट्टो ऐसा ही पूछेगा आपसे, to be in the driving seat. इसका मतलब क्या हुआ? मतलब से आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सबसे सबसे बड़ी बात है और इम्पोर्टेंट है कि मतलब से आपको कोई मतलब नहीं रखना है, बस आपको इतना मतलब रखना है कि बात ये जो बोला जा रहा है वो याद रहे और कुछ भी नहीं, ठीक है। To be in a driving seat का मतलब होता है टू बी इन चार्ज और कंट्रोल और सिचुएशन, मतलब किसी भी चीज़ का इंचार्ज होना या सिचुएशन को कंट्रोल करना, इसका मतलब होता है to be in a driving seat. मैं आपको वीडियो खत्म होते होते पूरा याद करवा दूंगा रिपीट के साथ। Hit the sack, second number क्या है? Hit the sack, go to sleep. तो जैसे रात को आप कहते हो ना मैं सोने जा रहा हूँ, I am going to sleep, तो वहाँ पर आप बोल सकते हो I am going to hit the sack, मैं आ, सोने जा रहा हूँ। हिट the sack का मतलब क्या होता है? Go to sleep. To turn over new leaf, अगला क्या है? To turn over new leaf, इसका मतलब क्या होता है? To start behaving in a better way, to start behaving in a better way. To turn over a new leaf, to turn over a new leaf, ठीक है। तो to start behaving in a better way. To hit the nail on the head, ठीक है। To hit the nail on the head, इसका मतलब क्या होता है? देखिएगा ध्यान से, चार नंबर हम लोग याद कर रहे हैं। To hit the nail on the head, ठीक है। टू do something exactly, तो कहते हैं ना कि जैसे आप कोई काम को, आपको कोई ये मतलब ये टारगेट मिल गया, आपको आपने टारगेट को पूरे अच्छे से किया, कंप्लीट किया, सक्सेसफुली किया, तो आपको कहा जाएगा, ऐसा ऐसा बोला जाएगा कि you hit the nail on the head, you hit the nail on the head, यानी आपने टारगेट को एग्जैक्टली अचीव किया है। क्या किया है? एग्जैक्टली अचीव किया है। चलिए अगला है सेपरेट the wheat from the chaff, separate the wheat from the chaff. इसका मतलब क्या है पहले देखिएगा, to separate the valuable from the worthless. तो जो वर्थलेस है उससे अगर आप वैल्यूएबल को चीज़ को बाहर निकाल रहे हैं, सुनिए ध्यान से, जो वैल्यूएबल चीज़ है उससे, मतलब जो वर्थलेस चीज़ है उससे आप वैल्यूएबल चीज़ को निकाल रहे हैं। मान लीजिए कैसे बताते हैं आपको, अगर कहीं पर कंकड़ है और उसी में चावल है, ठीक है, तो आप चावल को अलग कर लेते हो ना, सिंपल समझना है। अगर कंकड़ और चावल मिक्स है और उसमें से चावल को आप अलग कर रहे हो, इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, तो आप कर रहे हो सेपरेट the wheat from the chaff, ठीक है। कुछ वैल्यूएबल चीज़ को अलग करना कुछ बेकार चीज़ों से, कहाँ से, बेकार चीज़ों से, समझे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट इडियम्स क्या है। नेक्स्ट इडियम आपके सामने आ चुका है, देखिएगा गौर से इसे क्या है अच्छे से। ओके, अब आपको क्लियरली दिख रहा होगा, अच्छे से दिख रहा होगा, जो भी एडवर्टीजमेंट था सब हट चुका है। तो हमारे पास छः नंबर वर्ड आ चुका है, आप इसे ध्यान से देखिए, आपको ये काम देगा अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। तो छः नंबर वर्ड से हमारे पास वो क्या है ध्यान से देखेंगे। छः नंबर है टू बर्न, क्या है ध्यान से देखिएगा, to burn his fingers, go into, got into trouble नहीं होगा यहाँ पर, गो इनटू ट्रबल होगा। क्या होगा इसकी जगह पर आप बोल सकते हो गो इनटू ट्रबल, परेशानी में जाना। मैं यहाँ पर वाइट से ही लिखता हूँ, आपको क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। तो गो इनटू ट्रबल का मतलब क्या होता है, सॉरी बर्न द फिंगर का मतलब क्या होता है, समस्या, मतलब समस्या में आ जाना। To win the laurels, to win the laurels, to achieve honours and glory. अगर आप ऑनर और ग्लोरी को प्राप्त कर रहे हैं, ऑनर और ग्लोरी यानी कहने का मतलब एक सम्मान को प्राप्त करना। जैसे आप एग्जामिनेशन करते हैं, एग्जामिनेशन दे लेते हैं तो उसके बाद आपको सफलता मिलती है। सफलता मिलने के बाद आपको क्या मिलता है, सफलता से क्या मिलती है, सिंपल सोच सोचने वाली बात है, सफलता से आपको ऑनर मिलता है और ग्लोरी मिलता है। चलें नेक्स्ट, आपके पास है कौन सा नंबर एट, ब्रेक अ लेग। क्या है, break a leg. Break a leg का मतलब दिया हुआ है गुड लक। जैसे एग्जामिनेशन देने जाने से पहले बोला जाता है ना गुड लक, तो आप वहाँ पर बोल सकते हैं ब्रेक अ लेग। क्या बोल सकते हैं, ब्रेक अ लेग।
Okay, next, stir up a hornet's nest. Stir up a hornet's nest, कभी कभार आपको थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का मिल सकता है। जैसे ये देखिए यार नाइन नंबर जो पढ़ रहे हैं हम लोग ना, ये डिफरेंट है। Stir up a honest hornet's nest to raise controversy. देखो stir up a hornet's nest, तो याद कैसे रहेगा, याद नहीं रहेगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो देखिए स्टेयर अप मतलब समझिए बनाना, क्या बना रहा है, तो एक जाल बना रहे हैं। नेस्ट मतलब एक जाल बना रहे हैं, और जाल बना रहे हैं तो इसका मतलब कंट्रोवर्सी कर रहे हैं। जाल बनाने का मतलब तो यही ना होता है, कंट्रोवर्सी करना। चलें नेक्स्ट आते हैं। ओके, आर्ग्यूड नहीं, आर्ग्यूड नहीं है, आर्ग्यूज आइज है, आर्ग्यूज आइड विजिलेंट, क्या बोलते हैं उसे, विजिलेंट। आर्ग्यूज्ड आइज का मतलब होता है विजिलेंट, मतलब सतर्क। चलिएगा नेक्स्ट, च्यू द फैट, क्या है आपके पास इलेवन नंबर, ध्यान दीजिएगा। Chew the fat, gossip and make a talk, to do gossip and make a, देखिएगा च्यू द फैट है, make gossip and small talk, मतलब च्यू द फैट का मतलब हुआ कि गप करना या बातचीत करना, बोल सकते हैं। हम्म, two peas in a pod look very similar in appearance और कैरेक्टर। जब दो चीज़ एक ही जैसा दिखता है, जब दो चीज़ एक ही जैसा दिखता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, two peas in a pod. Peas मतलब क्या होता है, मटर के दाने, मटर के दाने। तब मटर के दाने जब एक ही जैसे दिखते हैं तो उसे देखिए, दो मटर के दाने को आप लीजिएगा, अब उसको एक उसके कवर के अंदर में रख दीजिएगा तो वो एक ही टाइप का नहीं दिखेंगे, इसीलिए बोला जा रहा है two peas in a pod. Pod का मतलब तो आपको यहाँ लेना देना नहीं है, आपको सेंस पकड़ के मारना एग्जामिनेशन में मारिएगा। To look very similar in appearance, चलेगा। नेक्स्ट, ब्रेक द आइस, अगला क्या है अपने पास, break the ice, to begin a conversation to, यहाँ पर क्या था, एक सेकेंड बता रहे हैं क्या है, देख लेते हैं, वन सेकेंड, चलिए, okay, relieve the tension in a uncomfortable situation. Okay, break the ice कहने का मतलब होता है चुप्पी को तोड़ना। जैसे देखिए यहाँ पर ए बैठा हुआ था, यहाँ पर बी बैठा हुआ था, ए और बी दो लोग बैठे हुए थे, दोनों में से कोई भी बात नहीं कर रहा है। तो आपने बात बात स्टार्ट किया ना, जो सी आया उसने बात को स्टार्ट कर दिया, तो हम बोल सकते हैं C broke the ice, C ने क्या किया, बातचीत को स्टार्ट कर दिया, ठीक है। इसके बाद है हमारे पास चौदह नंबर सवाल, कितना नंबर है? चौदह नंबर है। ध्यान दीजिएगा, to keep a good table, to keep a good table, इसका मतलब to offer sumptuous food to one guest. अब देखिए, अब पार्टी में जाइएगा, अब पार्टी में आपको खाना अच्छा नहीं मिलेगा तो अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। तो पार्टी में जाइएगा तो खाना अच्छा लगना चाहिए, it means आपको पसंद आना चाहिए, कुछ ऐसा आपको सर्व किया जाए कि मज़ा आ जाए। आप कहीं जाइएगा किसी के रिसेप्शन पार्टी में मान लीजिए, और आप उम्मीद लगाए हुए फलाना चीज़ खाने को मिलेगा, लेकिन नहीं मिलेगा, तो आप सोचिएगा ना कैसे बुरा लगेगा। वही वाला, वही वही बात है यहाँ पे, कह रहा है कि वही बात है, to keep a good table कहने का मतलब है अगर आप अच्छे से किसी को इनविटेशन दे रहे हैं तो उसको अच्छा खाना भी प्रस्तुत करिए। To offer sumptuous food to one's guest, ठीक है, किसी भी गेस्ट को समचुअस दीजिए, to keep a good table. Next, apple of her mother's eye, ये तो पुराना है, आपको पहले से आता है। इसका मतलब क्या होता है? A person of whom her mother is extremely fond of and proud of. ठीक है, apple of her mother's eye कहने का मतलब होता है जो अपनी माँ के आँख का तारा होता है, बहुत ही प्यारा होता है, उसे हम कहते हैं। By the skin of your teeth, अब देखिए क्या आपके दांत जो हैं, इस तरह के जो दांत होते हैं मुंह के अंदर में छोटे-छोटे, तो उसके दांत के स्किन की बात कर रहे हैं, दांत में कोई स्किन थोड़ी होता है, उसको तो इनेमल कहते हैं ना। चलिए यहाँ पर बात ये बोला जा रहा है वो मैं समझा रहा हूँ। तो कह रहा है by the skin of your teeth to just barely get by और मेक it. ठीक है, देखो by the skin of your teeth, ये कहने का मतलब क्या हुआ इसका? By the skin of your teeth कहने का इसका मतलब हुआ किसी भी कंडीशन में, जैसे बॉस ने टारगेट दिया है कि टारगेट कंप्लीट करना है, तो बॉस बोलेगा I have given you the target completed by the skin of your teeth, आप इसे किसी भी हाल में कंप्लीट करो। To do to to just barely और get by to make it. ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट। ओके, अगला आपके सामने क्या दिख रहा है? Bite the bullet. अगला आपके सामने क्या दिख रहा है? Bite the bullet. अब देखो बुलेट को आप बाइट कर रहे हो, बुलेट मतलब बंदूक की गोली कहा जा सकता है। बाइट द बुलेट, तो बाइट द बुलेट मतलब बंदूक की गोली को बाइट करना यानी दांत से काटना। तो to get something over it because of it is inevitable, inevitable. ठीक है, टू गेट समथिंग ओवर, तो कोई चीज़ को ख़त्म कर देना, बिकॉज इट इज़ इनएविटेबल. जैसे मान लो कोई भी चीज़ अटलनीय है जिसको टाला नहीं जा सकता है, तो हम उसके जगह पर बोल सकते हैं ना कि you bite the bullet. Okay, next है आपके सामने ध्यान दीजिएगा। Blow a hot and cold, क्या है? Blow a hot and cold, तो वैसिलेटिंग कहते हैं उसे, ठीक है, याद रखेंगे। बाय लीप्स एंड बाउंड, ये बहुत पुराना है, इसका मतलब होता है रैपिडली, रैपिडली मतलब बहुत ही तेज़ी से। एट द इलेवेंथ आवर, ये भी प्रीवियस पेपर का है, आपको देखना है। इसका मतलब होता है at the last moment. At the eleventh hour कहने का मतलब होता है अंतिम पल पे, ठीक है। अगला क्या है आपके सामने देखिएगा, got into hot water, landed in a trouble, exam में आया है, ये भी प्रीवियस पेपर का है। आ स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपका न्यू न्यू लग रहा था, बट वैसा ही कोई ख़ास न्यू नहीं था इसमें। अभी हमने ट्वेंटी सेवन के आसपास पहुंचने वाले हैं, अभी तक मुश्किल से दो या तीन ऐसा इडियम्स था जो कि न्यू लगा, बाकी सारा इडियम्स प्रीवियस पेपर बेस्ड था। तो अगर आपका मेंस आने वाला समय में है तो आप इस पर काम कीजिए, वर्ड पावर आपको बढ़ जाएगा। Take away your breath, astonishing मतलब आश्चर्यचकित होना। टेक अवे योर ब्रीथ, देखो ये वर्ड जो बाईस नंबर है ना, ये इडियम्स, ये मैंने पहली बार पढ़ा है, मतलब अभी फ़िलहाल पहली बार पढ़ा है, मतलब हो सकता है माइंड से निकल गया होगा। तो टेक अवे योर ब्रीथ, अपने सांसों को लेना मतलब एस्टोनिशिंग होना, यानी कि आश्चर्यचकित हो जाना। बोर द पाम, ये भी मैंने अभी नहीं पढ़ा है। बोर द पाम का मतलब होता है जीतना, बोर द पाम का मतलब क्या होता है? जीतना। चलिए उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, कहाँ गया, हाँ, break the break fresh new ground, to do something that was not done before, यानी कोई चीज़ को करना, कोई नया चीज़ को करना, ठीक है। अगला क्या है आपके सामने देखिएगा, हाँ, चार्ली हॉर्स, क्या है अगला हमारे सामने? चार्ली हॉर्स, यानी चार्ली भाई का घोड़ा। क्रैम्प, इसका मतलब क्या होता है? क्रैम्प करना। Okay, next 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 next, one second, कहाँ गया, डन, थोड़ा अप कर लेते हैं। ओके, अप नहीं हो पाएगा यहाँ से। तो पहला है चिकन हार्टेड, क्या है? चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड का लिखा मतलब क्या लिखा हुआ? Someone who lacks of courage and easily frightened. Chicken hearted कहने का मतलब हुआ जो डरपोक होता है उसे हम लोग चिकन हार्टेड कहते हैं। और लास्ट है go through fire and water, go through fire and water to pass through all type of hardship, यानी अग्नि परीक्षा देना, किसी भी तरीके से जीतना, हर तरह का इम्तिहान देना। तो ये थे ट्वेंटी सेवन इडियम्स फ्रेजेस जो कि एसएससी स्टेनो में पूछे गए थे इस बार। तो आप दो हज़ार बीस के हैं तो एग्ज़ाम वाइज मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा जो भी idiom phrases, one word substitution, sino anto जो भी होगा सारे के आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगे चैनल पे, आप उस वीडियो को कम्प्लीटली देखें।
और अपने रिवीजन में बेनिफिट लाएं। अब हम लोग इसका रिवीजन करने वाले हैं पूरे इडियम फ्रेजेस का। तो कोशिश किया जाएगा कि आपके सामने क्वेश्चंस को ही सिर्फ दिखाया जाए, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो तो आपको आंसर दिखाया जाएगा। चलिए मैं इसे थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ इडियम फ्रेजेस को, एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा। चलिए अब आपके सामने क्वेश्चंस आ चुके हैं डायरेक्टली। आपको मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा यहाँ से और आप आंसर सोचना है, नहीं याद आएगा तो मैं बताऊंगा आपको। डन। चलिए पहला है आपके सामने पांच में से कोई एक ही। ओके ओके, तो आप हमें बताइएगा पांचवा नंबर का आंसर क्या होगा, आपके माइंड में है। Separate the wheat from the chaff, जो भी बोल सकते हैं इसको बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो separate wheat from the chaff, इसका मतलब क्या हुआ? तो इसका मतलब आपने पढ़ा, आपको याद आया, नहीं याद आया, चलिए कोई बात नहीं, याद करवाते हैं। आ, कुछ आ, ये था इनवैल्यूएबल चीज़ों से वैल्यूएबल चीज़ों को अलग करना, ये ना था। चलिए hit the nail over the head, इसका मतलब क्या हुआ? Hit the nail over the head कहने का मतलब होता है टू do something exactly, कोई भी काम को एग्जैक्टली आप कर रहे हो ना, उसे हम कहेंगे। ओके, अब आपको यहाँ पे दूसरा दिखाई दे रहा होगा, आ, जो मैं पूछने वाला हूँ, ध्यान दीजिएगा। Hit the sack, hit the sack का मतलब क्या हुआ? याद आया? नहीं आया। चलिए आया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो भी अच्छी बात है। तो आप इसका मतलब क्या होता है? हिट द सैक का मतलब, हिट द सैक का मतलब होता है सो जाना, गो टू स्लीप। चलें नेक्स्ट, गो टू स्लीप हो गया। तो जहाँ तहाँ से मैं आपसे पूछूंगा ताकि आपको याद रहे। चलिए आपको इतना में से आप डिस्कस करके बताना है कौन सा आंसर किसका क्या होगा। To keep a good table, to keep a good table का मतलब याद कीजिए क्या बताया गया था आपको। इसका मतलब बताया गया था कि अच्छे से किसी को भोजन सर्व करना, अच्छा अच्छा, ठीक है, ओके। इसमें आप बताइएगा bite the bullet, bite the bullet का मतलब क्या होता है? हार मान लेना। चलिए अच्छी बात है, याद है आपको। अच्छा सोलह नंबर बताइए क्या था? By the skin of your teeth, comment में आप बता सकते हैं, शॉर्ट में बताइए क्या, ठीक है। By the skin of your teeth का मतलब होता है किसी भी कंडीशन में काम को करना, ठीक है, आपको सेंस पकड़ के भी मारना है। ओके, ब्रेक द आइस का मतलब बताइएगा। ब्रेक द आइस का मतलब होता है स्टार्ट कन्वर्सेशन, स्टार्ट कन्वर्सेशन, बातचीत को स्टार्ट करना, ब्रेक द आइस का मतलब होता है। ओके, कुछ क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है आपसे। चलिए इतना बताइएगा, इतना में से आपसे जो पूछा जाए तो आप बताइएगा जो हार्ड है अब आपसे वो ही पूछा जाएगा। चिकन हार्टेड का मतलब बताइएगा, चिकन हार्टेड का मतलब क्या होता है? चिकन हार्टेड याद आया? नहीं आया। आगे तो अच्छी बात है, नहीं आया तो भी अच्छी बात है। चिकन हार्टेड का मतलब होता है डरपोक। क्या होता है? डरपोक। ओके, अब बात आइए take away your breath. Take away your breath का मतलब याद है? नहीं याद आ रहा होगा। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है एस्टोनिश होना, यानी कि आ, ये आश्चर्यचकित होना। तो टेक अवे योर ब्रीथ याद हो गया। चलिए इसके बाद बताइएगा चार्ली हॉर्स का क्या होता है, आप सोच के बताइएगा। बोर द पाम का क्या होता है, उसके बाद ब्रेक द फ्रेश का भी आप बताइएगा। ये सारा आप एक बार अपने माइंड में बोलिएगा क्या है। और आप बताइएगा by the leaps of leaps and bound, याद आया? चलिए मैं सबका आंसर आपको दिखाता हूँ। By the leaps and the bound का मतलब होता है रैपिडली। इसके बाद अगर देखा जाए टेक अवे your breath का होता है एस्टोनिशिंग। बोर द पाम का मतलब होता है जीतना, ठीक है। बियर द पाम का बना हुआ है बोर द पाम, ओके। और चार्ली हॉर्स का मतलब होता है क्रैम्प, और चिकन हार्टेड का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा डरपोक बोल सकते हैं, जो डर जाता है। Go through fire and water to pass through all type of exams. चलिए तो आप इस चीज़ को समझ चुके हैं। तो ये एसएससी स्टेनो के एंटोनिम्स हैं और इस साइड में सिनोनिम्स हैं। तो ये टोटल कितने हैं देखा जाएगा इसको अभी तुरंत। तो इस ये टोटल लगभग अस्सी क्वेश्चन है। तो एक, एक वीडियो में मैं सिनोनिम्स डिस्कस करूंगा आपसे और एक वीडियो में एंटोनिम्स डिस्कस करूंगा। तो उसके बाद ये आई थिंक जी नहीं इतना ही है। उसके बाद ये क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। और कोई भी टॉपिक पढ़ना हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं, बता दिया जाएगा आपको। एग्जामिनेशन के लिए गाइड चाहिए होगी एसएससी के लिए स्पेशली इस चैनल पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.